हेलो दोस्तों, Ayurveda और Medicine चैनल में आप सभी का स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें तथा बेल आइकन को दबाएं।
आज हम बात करेंगे शुंठी चूर्ण के बारे में। शुंठी चूर्ण सूखे हुए अदरक को कूटकर बनाया जाता है। यह चूर्ण पाचन संबंधी, गठिया रोग, गले के रोग, अजीर्ण यानी indigestion, सर्दी खांसी आदि बहुत सारे रोगों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। शुंठी चूर्ण को मसालों के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। मूत्र संबंधी रोगों में भी यह लाभकारी होता है। तो चलो जानते हैं शुंठी चूर्ण के लाभ तथा फायदों के बारे में।
चलो दोस्तों, शुरू करते हैं शुंठी चूर्ण के बारे में। यह कुछ इस तरह की पैकिंग में आता है। अगर इसके कंपोजिशन की बात की जाए तो शुंठी फाइव ग्राम के अंदर फाइव ग्राम ही होता है। इसके indigestion तथा डोज हमेशा डॉक्टर से पूछ के लेनी चाहिए। इसे कूल तथा ड्राई प्लेस में रखना चाहिए और सनलाइट से इसे दूर रखना चाहिए। आमतौर पर इसे ढाई सौ मिलीग्राम से एक ग्राम तक इसकी मात्रा ली जाती है, जो कि दिन में दो बार, एक सुबह खाना खाने के बाद और एक शाम को खाना खाने के बाद लेना चाहिए, जो कि गर्म पानी से लेना चाहिए। यह अजीर्ण तथा वात रोगों में भी दिया जाता है। दोस्तों, अब इसके फ़ायदे के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, शुंठी चूर्ण का तासीर गर्म होता है। यह वातनाशक तथा पित्तवर्धक होता है, इसलिए यह वात संबंधी सभी रोगों को ठीक करता है। इसलिए जो arthritis के पेशेंट होते हैं उनके लिए शुंठी बहुत ही लाभकारी माना गया है। यह चूर्ण गठिया रोग अर्थात जोड़ों के रोगों को भी ठीक करता है। पेट में गैस और ब्लोटिंग होने पर शुंठी चूर्ण के इस्तेमाल से बहुत फ़ायदा होता है। शुंठी चूर्ण को गर्म पानी से लेने से गैस तथा ब्लोटिंग की समस्या दूर हो जाती है। Indigestion यानी अपच्य रोग के लिए शुंठी चूर्ण रामबाण औषधि माना गया है। शुंठी चूर्ण में एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी पाई जाती हैं, जो कि कैंसर सेल को बढ़ने नहीं देती। सर के दर्द को भी शुंठी चूर्ण बहुत जल्दी ठीक कर देता है।